हेलो दोस्तों, welcome to PW only IAS। दोस्तों, economy की सीरीज़ को हम आगे कंटिन्यू करते हैं। अभी तक टोटल हमने 14 लेक्चर्स ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, जहां पर हमने economy का एक मेजर पोर्शन जो आता है वो डिस्कस कर चुके हैं। आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा chapter number 15, that is Indian industry के बारे में। अब ये टॉपिक भी इम्पॉर्टेंट हमें क्यों देखने को मिलता है? The reason being, अगर आप जैसे इंडिया के अगर आप ना न्यूज़पेपर्स फॉलो करो तो आपको कुछ इश्यूज सामने देखने को मिलते हैं। उनमें एक इशू देखने को मिलेगा कि इंडिया का जो industrial sector है ना, वो उतना ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाया। मैं थोड़ा आपको ना समझाने की कोशिश करता हूँ, बट उससे पहले I hope आपको ना अभी तक की economy सारे अच्छे से समझ आ रही होगी। और जैसा मेरा फोकस भी है कि कहीं ना कहीं जो economy मुश्किल नहीं है बट थोड़ी टेक्निकल है, वो टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी समझे हैं और अभी भी हम समझते जा रहे हैं कंटिन्यूसली। तो धीरे धीरे आप भी इन सभी कॉन्सेप्ट के साथ बहुत ही बेहतर बनते जा रहे हो, राइट। अब स्टार्ट करते हैं, समझते हैं कि Indian economy के सेक्टर्स। वैसे मैंने आपको ये चीज़ें पहले भी पढ़ाई थी। आप जानते हैं कि टोटल हमारे पास तीन सेक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड हमारा जो टर्शरी सेक्टर है, ठीक है। और जब हमने इनको पढ़ा था, हमने ये बात नोटिस करी थी कि बहुत ज़्यादा लोग हमारे प्राइमरी सेक्टर के अंदर इन्वॉल्व है। यहाँ पे क्या बात कर रहा हूँ, एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। रेदर I should say मतलब पीपल जो एंगेज्ड इन एक्टिविटीज़। तो ज़्यादा लोग कहाँ पर इन्वॉल्व हैं आपके प्राइमरी सेक्टर के अंदर। पर अगर आप जीडीपी contribution देखोगे सबसे ज़्यादा किसका है, तो वो हमें टर्शरी सेक्टर का देखने को मिलता है। तो पॉइंट पता क्या है, यहाँ पर प्राइमरी सेक्टर के अंदर लोग बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं एंड इस वजह से यहाँ पर क्या दिक्कत आती है, यहाँ पर दिक्कत आती है आपकी छुपे हुए बेरोजगार की, जिसको हम क्या बोलते थे, डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। हमने देखा था ना कि कैसे एक खेत के ज़मीन के ऊपर पांच लोगों की ज़रूरत है पर वहाँ काम कर रहे हैं दस लोग, तो जो एक्स्ट्रा पांच लोग हैं वो क्या हुए, वो बेरोजगार हुए। ऑन द अदर हैंड अगर आप बात करो टर्शरी की, टर्शरी अच्छी चीज़ है, सर्विसेज सेक्टर हम थोड़ा देख के भी आए हैं तो अ-, अच्छा खासा ये कंट्रीब्यूट भी कर रहा है। पर यहाँ पर लोगों को चाहिए क्या, यहाँ पर आने चाहिए लोगों के पास स्किल्स होने चाहिए। अगर स्किल्स नहीं है तो कहीं ना कहीं दिक्कत आएगी। एंड इसी वजह से हम पता क्या बात कर रहे थे कि हमारा ग्रोथ अच्छी खासी हो रही है बट हम उतनी ज़्यादा ना जॉब्स क्रिएट नहीं कर पा रहे, जिसको हमने क्या नाम दिया था, जॉबलेस ग्रोथ का हमने नाम दिया था। याद है ये कॉन्सेप्ट, ये हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। तो ये आप सर समझा क्यों रहे हो हमें, हमने तो ये चीज़ पढ़ रखी है। देखो इसके पीछे समझाने का बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है।
क्या आपको नहीं लगता जो हमारा सेकेंडरी सेक्टर है, बेसिकली अगर मैं बात करूं हमारी जो इंडस्ट्रीज़ की, ये काफ़ी हद तक इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। सोचो एक बार, इंडस्ट्रीज़ ना प्राइमरी सेक्टर के साथ भी एंड टर्शरी सेक्टर के साथ भी कुछ तरह से लिंक्ड है। गेटिंग इट? एग्रीकल्चर का बहुत सारा सामान आएगा, वो कहीं ना कहीं हम इंडस्ट्रीज़ के अंदर यूज़ करते हैं एंड उनको हम आउटपुट वगैरह में प्रोड्यूस करते हैं। फिर जैसे ट्रेड हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, इस तरह की बहुत सारी सर्विसेज के माध्यम से इनको हम कहीं ना कहीं अलग अलग उसका एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लोगों तक सर्विसेज को पहुंचा सकते हैं। गेटिंग द पॉइंट? तो यानी कि ना ये जो दिक्कतें आ रही हैं, चाहे जॉबलेस ग्रोथ की बात हो या फिर जो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट की बात हो, इन दोनों को टैकल करने के लिए क्या है हमारे पास? सेकेंडरी सेक्टर। इंडस्ट्रीज के अंदर ना एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी ये काफ़ी अच्छी खासी है। कहने का मतलब क्या, कितने लोगों को वो यहाँ पे रोजगार दे सकता है। तो obviously it has to be industries जिसको ज़्यादातर लोगों को रोजगार देना है। अब इंडिया की इतनी सारी वर्कफोर्स है, क्या करेंगे उस वर्कफोर्स का अगर उनको जॉब्स ही नहीं मिल पा रही? यहाँ पर सभी जॉब्स नहीं आ सकती, ये बात ध्यान में रखो। आएंगी जॉब्स यहाँ पर, पर ऐसा नहीं हो सकता कि सब लोग ही आपके आईटी में काम करें, थोड़ा टाइम लगेगा उस चीज़ के अंदर। पर यहाँ पर ये चीज़ हो सकती है, इंडस्ट्रीज़ के अंदर अच्छा खासा पोटेंशियल है यहाँ पे लोगों को अपने अंदर अट्रैक्ट करने का एंड कहीं ना कहीं उनको अच्छी नौकरियाँ देने का। तो ये एक बेसिक आइडिया आई होप लगा होगा आपको प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर के बारे में। अब थोड़ा इंडस्ट्रीज़ के बारे में और जानें। देखो इंडस्ट्रीज़ के अंदर अगर आप नोटिस करोगे ना तो इसकी क्लासिफिकेशन कुछ इस तरह से करी गई है। आपके माइनिंग हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गया, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, आपकी और बहुत सारी जैसे ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटीज़ हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गया, ये सारी अलग अलग जो चीज़ें होती हैं कहाँ पे काउंट होती हैं, these are counted in what, these are counted in आपका सेकेंडरी सेक्टर के अंदर ही क्लासीफाई होती हैं। तो ये आपको कोई पूछे कि क्या क्या है सेकेंडरी सेक्टर के अंदर, तो आप वहाँ पर ये सारी चीज़ें उनको बता दोगे। ठीक है सर, ये बात तो समझ आई। अब हमें थोड़ा सा ना अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ के अंदर जाना है। कहने का पॉइंट क्या, हम यहाँ पर अपनी स्टार्ट करेंगे हिस्ट्री। बेसिकली समझेंगे हमने कुछ इंडस्ट्रीज़ के रिगार्डिंग कुछ रणनीतियाँ बनाई होंगी कि कैसे हम चाहते हैं हमारी इंडस्ट्रीज आने वाले सालों के अंदर ग्रो करे। बात सही है, तो वही थोड़ा पॉलिसीज़ को ना थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा। मैं आपको ना थोड़ा पहले से पॉलिसी समझाने से पहले थोड़ा प्री इंडिपेंडेंस अगर मैं लेके चलता हूँ। अब आप खुद सोचो 1947 से पहले का टाइम है ना प्री इंडिपेंडेंस। अब इस टाइम के ऊपर क्या हुआ, इस टाइम के ऊपर हमारे पास क्या देखने को थे, ब्रिटिशर्स हम के ऊपर रूल कर रहे थे। क्या ब्रिटिशर्स ने ऐसी पॉलिसीज बनाई होंगी जो इंडिया में इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट के अंदर कंट्रीब्यूट करें? The answer is no.
ब्रिटिशर्स ने बिल्कुल भी ऐसी पॉलिसीज नहीं बनाई। उन्होंने उल्टा क्या किया, उन्होंने उल्टा कर दिया डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है इंडिया में भैया जो इंडस्ट्रीज थी ना वो तो हो गई बंद। इनका फोकस कहाँ चला गया कि भारत से कच्चा माल भेजो, कहाँ भेजो? आप ब्रिटेन में भेजो, वहाँ से वो उन कच्चे माल को फाइनल गुड्स के अंदर कन्वर्ट करेगा एंड वो सामान वापस से इंडिया में आएगा। तो कहाँ से सर्वाइव करेंगी इंडियन इंडस्ट्रीज? नहीं कर पाएंगी। ये उनकी पॉलिसी थी। अब जब हम आज़ाद हुए हमने कहा यार ये पॉलिसी बहुत गलत है, इससे इंडिया को बहुत नुकसान हुआ, गेटिंग it. तो हमने जो पॉलिसीज उस टाइम पे सोची उससे हमने फोकस किया कि भैया इंडिया के अंदर हम इंडस्ट्रीज लेकर आते हैं, ठीक है। एंड उसी वजह से इंडिया की एक पॉलिसी आई आईपीआर 1948। क्या मतलब है इसका आईपीआर का? इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन ऑफ 1948। अब टाइम देखो 1948, आज़ादी के जस्ट बाद का टाइम है, बिल्कुल सही बात है। उस टाइम के ऊपर थोड़ा गांधी जी का इन्फ्लुएंस काफ़ी था, ठीक है ना, गांधी जी के विचारों का 1947, 1948 के वाले टाइम के ऊपर। तो कहीं ना कहीं ये जो पॉलिसी थी ना ये गांधीयन आइडिया से थोड़ा इंस्पायर्ड थी। वो कैसे? देखो यहाँ पर फोकस रहा हमारे जो लघु उद्योग नहीं होते, कॉटेज इंडस्ट्रीज की बात कर लो, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की बात कर लो, ये सारे जो मुद्दे थे ये यहाँ पर इस इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन के अंदर इनकी बात करी गई कि हमें इनको यहाँ पे फोकस रखना ही रखना है। तो फोकस किस चीज़ के ऊपर रहा यहाँ पे? विलेज economy के ऊपर। गांधी जी का भी तो यही आइडिया था कि विलेजेस को हमें कहीं ना कहीं उनको बेहतर करना है, ठीक है, छोटी इंडस्ट्रीज की बात करते थे। तो यहाँ पर हमारी जो पहली पॉलिसी आई 1948 के अंदर, उसका यहाँ पर रोल इस तरह से रहा कि वो चाहते थे स्मॉल एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज को प्रमोट करना, ठीक है। अब एक चीज़ और भी थी, अब यहाँ पर दिक्कत यह है कि मान लो हमने कोई इंडस्ट्री बनानी है, हमने सोचा कि हाँ यार इंडिया में इंडस्ट्रीज हों, तो कौन उनको ऑपरेट करेगा? क्या सरकार उनको ऑपरेट करेगी या प्राइवेट सेक्टर इनको ऑपरेट करेगा? इसका आइडिया हमने पहले भी पढ़ा है, आप याद करो प्लानिंग वाला चैप्टर, पहला चैप्टर भी देख सकते हो, वहां पर भी मैंने आपको प्राइवेट सेक्टर और जो कैपिटलिस्ट और सोशलिज्म के बीच में फर्क बताया था। अब इंडिया आप जानते हो क्या थी, एक मिक्स्ड economy. तो इंडिया के अंदर क्या बोला गया, ये इस पॉलिसी के अंदर बोला गया कि भैया दोनों चीज़ें एग्जिस्ट करेंगी, आपका गवर्नमेंट भी एग्जिस्ट करेगी और आपका प्राइवेट सेक्टर भी यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा। इस वजह से इस पॉलिसी के अंदर क्या होता है ना, चार ब्रॉडर कैटेगरीज यहाँ पे बना दी जाती हैं। इसका क्या अर्थ, चार ब्रॉडर, ब्रॉडर कैटेगरीज का? पहला जैसे कैटेगरी बनी आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की मोनोपोली। इसका अर्थ क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट की मोनोपोली का? इसका अर्थ है जैसे आप समझो, जैसे आपका अटोमिक एनर्जी है, क्या इसके रिगार्डिंग जो भी इंडस्ट्रीज वगैरह लगनी है, क्या यहाँ पर हम प्राइवेट सेक्टर को दे सकते हैं? नहीं, ये कंप्लीटली किसके अंदर आएंगी? कंप्लीटली आपकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो यहाँ पर इनको ऑपरेट करेगी। तो ये इस तरह का एक कैटेगरी बना दिया कि वो वाले सेक्टर्स जहां पे सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ऑपरेट कर रही है। फिर आ जाता है हमारे पास दूसरा मिक्स सेक्टर। मिक्स सेक्टर के अंदर क्या होगा, यहाँ पर नाम से क्लियर है, मिक्स का मतलब कि आपका प्राइवेट सेक्टर भी होगा और आपका गवर्नमेंट भी होगा। मिक्स का मतलब यही होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका कोल हो गया, आपका आयरन एंड स्टील हो गया, सरकार भी एग्जिस्ट कर रही है और आपका जो प्राइवेट सेक्टर है, कहीं ना कहीं वहाँ पे वो भी एग्जिस्ट कर रहा है। फिर तीसरे केस में क्या हुआ ना, यहाँ पर क्या था, यहाँ पर इसका नाम है कंट्रोल्ड प्राइवेट सेक्टर। इसका अर्थ क्या, पहली बात तो नाम है प्राइवेट सेक्टर, साथ में वर्ड क्या जुड़ गया, कंट्रोल्ड। क्या हो सकता है, जब भी आप किसी चीज को कंट्रोल करते हो, क्या मतलब उसका कि सरकार उस चीज का अच्छा खासा रेगुलेशन कर रही है। मतलब प्राइवेट सेक्टर को बोल तो दिया कि आप इंडस्ट्रीज खोलो, पर सरकार ने उसको अच्छा खासा रेगुलेट किया हुआ है, रिस्ट्रिक्शंस है कुछ हद तक की, कैसे करना है, क्यों करना है, कब करना है, ये सरकार वहाँ पर कुछ उन चीज़ों को रेगुलेट कर रही है। Do you get the point? ऐसा नहीं है कि खुली छूट आई जैसे मर्जी करो, नहीं, कुछ तरह से रेगुलेशंस हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका जो केमिकल्स की फैक्ट्रीज थी, ठीक है ना, प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन है, पर कहीं ना कहीं कुछ रेगुलेशंस के साथ। आपकी शुगर हो गया, ये बोल दिया गया कंट्रोल्ड प्राइवेट सेक्टर। और आखिरी वाला सेक्टर कौन सा है आपका, दैट इज प्राइवेट सेक्टर। इसके अंदर क्या था, इसके अंदर हमने कुछ नहीं बताया। इसके अंदर बोला कि भैया जो टॉप की तीन कैटेगरीज के अंदर नहीं आया, मतलब ना वो आया कंट्रोल्ड गवर्नमेंट मोनोपोली के अंदर, ना वो आया मिक्स सेक्टर के अंदर, ना वो आया कंट्रोल्ड प्राइवेट सेक्टर के अंदर, तो अकॉर्डिंगली वो किसमें आ जाएगा, वो आ जाएगा आपका प्राइवेट सेक्टर के अंदर। तो this is how these four broader categories were done. ठीक है, इसी के साथ ना यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे 1948 से जस्ट तीन साल बाद एक हमारे पास ना एक्ट आता है जिसका नाम क्या था, इंडस्ट्रीज एक्ट। क्या नाम है इसका, इंडस्ट्रीज एक्ट ऑफ 1951। इसका अर्थ क्या है इस एक्ट का? इस एक्ट का मतलब बहुत सिंपल था। जैसे मान लो आपको कुछ इंडस्ट्री लगानी है, उसके लिए आपको चाहिए होगा एक लाइसेंस परमिट। क्या चाहिए होगा, लाइसेंस परमिट, समझे? तो ठीक है, लाइसेंस चाहिए होगा, पर याद करो प्लानिंग वाला टॉपिक ही, वहाँ मैंने आपको एक लाइसेंस राज करके वर्ड सुन बताया था। लाइसेंस राज क्या मतलब था इसका? देखो एक्चुअल में ना एक होता है कि आप ना किसी बिजनेस को खोलने के लिए लाइसेंस दे रहे हो, ठीक है चलो दे दिया, बट कहीं ना कहीं वो उसका प्रोसेस बहुत ज़्यादा कम्बरसम हो चुका है। कितना प्रोड्यूस करोगे, कब करोगे, और साथ साथ अगर आपको प्रोडक्शन थोड़ी सी भी बढ़ानी है तो सरकार के पास इस तरह से आपको बहुत सारे लाइसेंसेस लेने पड़ते हैं। तो उससे पता क्या होता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वो खराब होती है। Do you get the point? पहले यही दिक्कत आ रही थी। आपने रेड टेपिज्म, आप लोगों ने ना एथिक्स अभी पढ़ा नहीं आई थिंक, जब आप पढ़ोगे रेड टेपिज्म के बारे में, जिसको बोलते हैं लाल फीताशाही, क्या होता था कि फाइल ना बस पड़ी हुई है, पड़ी हुई है, पड़ी हुई है, ठीक है ना। और अब मुझे मान लो एक बिजनेस स्टार्ट करना है, कहीं ना कहीं वो देश की भलाई के अंदर है बिजनेस, पर क्या हो रहा है, इतने सारे कागज फिल करने पड़ रहे हैं, इतना सारा प्रोसेसेस, इतना कॉम्प्लेक्स हो गया है, इतना कम्बरसम हो गया है कि मैं वहाँ तक पहुँच ही नहीं पा रहा। तो ये जो इंडस्ट्रीज एक्ट था ना, ये भी उस टाइम हमें देखने को मिला 1951 के टाइम पर, और बहुत सारी दिक्कतें आई इसकी वजह से, लाइसेंस राज वाली चीज़ देखने को मिली, तो वो एक मेजर कंसर्न हमें देखने को बन जाता है। तो ये थोड़ा हमने इंडस्ट्रियल पॉलिसी, इंडस्ट्रियल, uh, आईपीआर जो था, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन ऑफ 1948, थोड़ा हमने इसको यहाँ पे जाना।
फिर कुछ समय बाद हमारे पास आईपीआर आता है कौन सा? 1956, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन ऑफ 1956। अब ये भी हम पढ़ के आ चुके हैं, कहाँ पर? उसी चैप्टर के अंदर, प्लानिंग के अंदर। याद करो सेकंड फाइव ईयर प्लान, याद है? सारे डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स पढ़े थे ना, सेकंड फाइव ईयर प्लान पढ़ा था हमने। क्या बोला था मैंने उसको? नेहरू महालनोबिस प्लान, याद है ना ये प्लान? अब ये है प्रशांत चंद्र महालनोबिस जी, पूरा इनके बारे में डिस्कशन भी किया था, स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट के रिगार्डिंग इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा है। तो इनके द्वारा यहाँ पे दिया गया क्या, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956 इनके आइडियाज़ के इंस्पायर्ड हो गई। इस पर्टिकुलर आईपीआर को ना इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इनके जो आइडियाज़ थे कहीं ना कहीं उसको इम्प्लीमेंट किया गया, तो गवर्नमेंट का और साथ साथ जो कंट्री ग्रोथ थी उसके अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले हुआ। इसको बाइबल ऑफ स्टेट कैपिटलिज्म बोला जाता है। तो यहाँ पर इन्होंने पता क्या बोला, इनकी बात थी फोकसिंग ऑन हैवी इंडस्ट्रीज के ऊपर, ठीक है ना, बेसिक एंड हैवी इंडस्ट्रीज हमने वहाँ पे डिस्कशन भी किया था, उसके ऊपर इनका यहाँ पर प्योरली फोकस था। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि ये जो भी आप इंडस्ट्रीज वगैरह सेटअप कर रहे हो ना, इनको आप जो थोड़े बैकवर्ड एरियाज हैं वहाँ पर आप इनको सेटअप करने की कोशिश कीजिए, ठीक है ना। प्रायोरिटी उन चीज़ों के ऊपर थी जो बैकवर्ड एरियाज थे। एक्चुअल में होता क्या है ना, हमारा फोकस था किसके ऊपर, बैलेंस्ड रीजनल ग्रोथ। क्या मतलब बैलेंस्ड रीजनल ग्रोथ का? इसका अर्थ ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ क्षेत्र आपके पीछे चले जाएं बहुत ज़्यादा और कुछ ज़्यादा ऐसे एरियाज हो जो बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएं। ऐसा नहीं ना होना चाहिए कि यार ये वाले शहर बहुत डेवलप हो गए और ये वाले गांव बिल्कुल पिछड़े ही रह गए, ये चीज़ ना होनी चाहिए। तो हमारा फोकस था बैलेंस्ड रीजनल ग्रोथ का कि हाँ यार नॉर्थ ईस्ट में भी डेवलपमेंट हो, बाकी और जगह पे भी डेवलपमेंट हो, नॉर्थ इंडिया में भी हो, गाँव में भी हो, शहरों में भी हो। तो हमारा ये यहाँ पे फोकस भी यहाँ पे रहा। इसलिए क्या कहा, तो बैकवर्ड रीजन्स के ऊपर थोड़ा ज़्यादा फोकस यहाँ पे दिया गया। इनफैक्ट ना यहाँ पर आप इस चीज़ को अपनी पॉलिटी के साथ भी लिंक कीजिए, ठीक है ना। मैं यही बोलता हूँ कि आप चीज़ें लिंक करके पढ़ा करो। जैसे आप देखते हो अपने D P S Ps, D P S P तो सबने पढ़ लिए हैं, ठीक है ना, आपके यूट्यूब के ऊपर सर ने कवर कर दिया है आपको, director principle of state policy. तो वहाँ पर भी तो बात होती है कि कहीं ना कहीं जो इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट कर रही हैं उसको हमें कम करना है, है कि नहीं। तो उस डायरेक्शन में भी आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या हुआ ना, यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन थी वो आपकी क्या बन गई, थ्री फोल्ड क्लासिफिकेशन। 48 की पॉलिसी के अंदर हमने क्या पढ़ा, चार तरह की क्लासिफिकेशन पढ़ी थी। यहाँ पर तीन तरह की हुई, एक था शेड्यूल ए, एक शेड्यूल बी और एक शेड्यूल सी। यहाँ पर पहले क्या बोला, शेड्यूल ए के अंदर वो इंडस्ट्रीज आएंगी जो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी, मतलब वहां पर सिर्फ गवर्नमेंट हो सकती है। ऐसी लगभग 17 इंडस्ट्रीज उस टाइम के ऊपर चयनित करी गई थी कि हाँ ये 17 इंडस्ट्रीज गवर्नमेंट के हाथ में होंगी।
उसी तरह से शेड्यूल बी के अंदर वो इंडस्ट्रीज रखी गई जो दोनों को ओपन होंगी, मतलब गवर्नमेंट भी होगा और प्राइवेट सेक्टर भी होगा। तीसरे के ऊपर ना था जो प्राइवेट सेक्टर के पास होंगी, ठीक है ना, मतलब कि मेजॉरिटी वहाँ पे किसकी होगी, आपकी प्राइवेट सेक्टर की होंगी, पर कहीं ना कहीं आपकी लाइसेंसिंग और आपके रेगुलेशंस वो यहाँ पर अकॉर्डिंगली हो सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं आपकी आईपीआर पॉलिसी जो आपकी आई है 1956 वाली। फिर देखो इस तरह की और भी आईपीआर पॉलिसीज आई, थोड़ा थोड़ा उनके बारे में जान लो, बहुत डिटेल में नहीं जाना। ये दो जो बड़ी थी स्टार्टिंग में आई उनके बारे में तो हमने पढ़ लिया, बाकी एक बेसिक आइडिया रखो। तीसरा जो हम देखने को मिलता है, एक आती है 1969 के अंदर एक पॉलिसी देखने को मिलती है। यहाँ पर पता क्या चीज़ हुई, यहाँ पर एक हमने ना एक एक्ट लेकर आए, उस एक्ट का नाम क्या था, monopolies and restrictive trade practices. क्या मतलब इस चीज़ का, एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो एक हमारे पास ऐसे यहाँ पे पर्सन है, इसका नाम हम दे देते हैं वैभव के नाम से। इसने ना मान लो एक जगह के ऊपर अपनी दुकान खोल ली, ठीक है ना, या रेदर I should say यहाँ पर इस गांव के अंदर दो दुकान वाले थे, एक वैभव एक अंकित, ठीक है, दोनों अपनी अपनी दुकान से कुछ सामान बेचते थे। पर वैभव ने पता क्या किया, इसने ना किसी तरह से धोखे से या किसी भी कैसे भी करके इसने अंकित की ज़मीन या अंकित की दुकान हड़प ली। अब पता क्या होगा, अब मार्केट में बस एक ही दुकान दुकान रहेगी, वैभव की दुकान। अब इस केस में क्या होगा, इस एरिया के अंदर जो भी लोग हैं उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, उनको खरीदना है सामान तो किससे खरीदना पड़ेगा, वैभव से ही खरीदना पड़ेगा, और किसी से वो सामान खरीद ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वैभव ने क्या किया, वैभव ने जो दूसरा बंदा था जो कॉम्पिटिटर था इसका, उसको कहीं ना कहीं किस तरह तरह से उसको एक्वायर कर लिया, जो भी आप कहना चाहो। इससे पता क्या होता है, वैभव ने क्या क्रिएट कर ली, अपनी एक मोनोपोली क्रिएट कर ली। अब देखो मोनोपोली क्रिएट करने से दिक्कत कहाँ किसको आई, दिक्कत आई इस एरिया में रहने वाले लोगों को। उनको जो वैभव बोलेगा वो बोलेगा सौ रुपये का सामान है तो उनको खरीदना पड़ेगा, क्योंकि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अगर उनको लगता है यार वैभव महंगा बेच रहा है तो नहीं है भैया ऑप्शन, उनको खरीदना ही पड़ेगा। तो इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिल रही थी आफ्टर इंडिपेंडेंस। काफ़ी सालों तक ना ये दिक्कतें हमें फेस करती हुई देखने को मिली। इस वजह से हम एक एक्ट लेकर आए, MRTP, monopolies and restrictive trade practices act. इसके अंदर हमने ये चीज़ें ख़त्म करने की कोशिश करी कि ऐसा नहीं होना चाहिए, मोनोपोलीज को ना हम कहीं ना कहीं अकॉर्डिंगली देखें कि ऐसी सिचुएशन ना आए जहाँ के कस्टमर के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट आए। और ऐसा यहाँ पे दत्त कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी, फिर हम अकॉर्डिंगली यहाँ पे एक्ट लेकर आए थे। पर एक्चुअल में हुआ पता क्या, इस एक्ट ना सोच बढ़िया हो सकती है पर कहीं ना कहीं इसकी इंप्लीमेंटेशन कुछ हद तक ठीक नहीं थी। इस वजह से हमने क्या किया, बाद में जाके इस एक्ट को रिपील कर दिया और इसकी जगह हम लेकर आए कॉम्पिटिशन एक्ट 2002, ठीक है ना। और इसी एक्ट के माध्यम से हमने एक बॉडी बनाई जिसका नाम है सीसीआई। सर ये सीसीआई क्या है? CCI is competition commission of India.
समझे इस बारे में क्या हुआ? कंपटीशन एक्ट के माध्यम से हमने बॉडी बनाई, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। अब इसका काम वही चीज़ है कि कहीं ना कहीं ये देखना कि लोगों का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर इस एरिया के अंदर बड़ी बड़ी डिफरेंट डिफरेंट फर्म्स हैं, अलग अलग कंपनीज एग्जिस्ट करती हैं इस कंपनी के, इस एरिया के अंदर, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि जो बड़ी कंपनी है उसको कुछ फ़ायदा हो रहा है और छोटी कंपनी को नुकसान हो रहा है। सबको ना एक बराबर ज़मीन मिलनी चाहिए, जिसको बोलते हैं फेयर प्लेइंग फील्ड। समझ रहे इस बात को? तो वो कंपटीशन एक्ट यहाँ पे इंश्योर करने की कोशिश करता है ताकि कस्टमर्स का जो इंटरेस्ट है ना वो हमेशा ही हमेशा प्रोटेक्ट रहे। ये काम है कंपटीशन एक्ट का। समझे? कोई पूछे कंपटीशन एक्ट से पहले कौन सा एक्ट था, तो दैट वाज एमआरटीपी एक्ट। इसको खत्म कर दिया, उसकी जगह हम लेकर आए कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया या फिर या जो सी कंपटीशन एक्ट 2002। तो थोड़ा सा बेसिक आइडिया हमें इसके बारे में भी होना चाहिए था, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास एक और यहाँ पे पॉलिसी आती है 1973 की। कुछ नहीं है, बिल्कुल बेसिक था। यहाँ पर कुछ इंडस्ट्रीज़ को ना कोर इंडस्ट्रीज़ बता दिया जाता है। कहने का पॉइंट क्या कि देश की डेवलपमेंट करनी है तो यहाँ पर इन इंडस्ट्रीज़ को कहीं ना कहीं ग्रो करना पड़ेगा। जैसे आपका क्रूड ऑयल हो गया, आपका आयरन एंड स्टील हो गया, आपका कोल हो गया, ठीक है ना, आपका सीमेंट हो गया। इस तरह से छः इंडस्ट्रीज यहाँ पर आइडेंटिफाई करी थी। छः मतलब अभी तो हमारे पास जो कोर सेक्टर बात करते हैं वहाँ तो आठ है, उस टाइम यहाँ पे छः इंडस्ट्रीज थी। आपको नाम ध्यान नहीं रखने, बस एग्जाम्पल के तौर पे ऊपर बता रहा हूँ। साथ ही साथ यहाँ पे 1973 के अंदर फॉरेन एक्सचेंज की भी बात हुई, ठीक है ना, जो ठीक है ना फॉरेन एक्सचेंज के रिगार्डिंग हमने कोशिश करी फॉरेन एक्सचेंज जो कहीं ना कहीं बाहर से आ रहा है उसको यहाँ पर हम अच्छे से रेगुलेट कर पाएँ। ये यहाँ पर हमारा डेफिनेटली यहाँ पे 1973 के अंदर फोकस रहा। तो इनफैक्ट ना हम फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करने के लिए इसके लिए एक रेगुलेशन एक्ट भी आता है, जिसको हमने क्या नाम दिया, फेरा नाम दिया, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, ठीक है। मैं फिर से बता रहा हूँ, देखो ये पॉलिसीज ना उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि बहुत पुरानी हो गई हैं, बस एक बेसिक आइडिया मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ। बहुत ज़्यादा डिटेल में जाओगे तो इनफैक्ट ना ये इंपॉर्टेंट है भी नहीं उतना। यूपीएससी ने इससे रिगार्डिंग बहुत ही बहुत टाइम पहले क्वेश्चन पूछे थे, आजकल नहीं पूछ रहा यूपीएससी, बट एक बेसिक आइडिया होना चाहिए, ठीक है। कोई रैंडम क्वेश्चन आ जाए तो we should be able to answer it. उसी तरह से देखो 1977 में एक पॉलिसी आती है। एक्चुअल में आप सोचने की कोशिश करो 1977 में पता क्या हुआ, अगर आपने पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री पढ़ रखी है तो वहाँ क्या हुआ, उस टाइम ना जनता जो पार्टी थी वो सरकार में आ जाती है, और अब नई सरकार आई है, ठीक है ना, उसकी विचारधारा अपनी जो पिछली सरकार है उससे अलग होगी, तो कहीं ना कहीं उनका कुछ आइडिया होगा कि कैसे हम चाहते हैं कि इंडस्ट्रीज़ का डेवलपमेंट हो, तो इस वजह से वो अपनी नई पॉलिसी ले आए, ठीक है ना। और उनका फोकस रहा किस चीज़ के ऊपर, आपकी जो छोटे उद्योग होते हैं ना, तो इनका फोकस यहाँ पर शिफ्ट हो गया स्मॉल स्केल एंड जो आपकी टाइनी इंडस्ट्री होती है जैसे एमएसएमईज वगैरह हो गया, तो इनके ऊपर इनका यहाँ पे फोकस हो गया, ठीक है। बहुत डिटेल में नहीं जाना, एक बेसिक आइडिया। उसके बाद फिर से क्या होता है, 1980 में आपकी सरकार फिर से बदल जाती है, तो फिर अकॉर्डिंगली इसके ऊपर फिर से जो हमारा फोकस था थोड़ा बदल जाता है, ठीक है ना। बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर हम ध्यान में देते हैं। प्लस एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे हुई है वो है कि हमारा एक्सपोर्ट की तरफ भी यहाँ पे ध्यान जाना थोड़ा शुरू हो जाता है, ठीक है ना। हमारा फोकस होता है कि थोड़ा हाँ यार और भी हम एक्सपोर्ट करें, कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करें जहाँ पर कहीं ना कहीं हम चीज़ों को एक्सपोर्ट कर पाएँ, ठीक है। तो ये एक बेसिक आइडिया था हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी का। इसके अलावा अगर आप नोटिस करोगे ना, फिर 1991 के बाद चीज़ें बदल जाती हैं, you know, ये भी हम पढ़ के आ चुके हैं। क्या होता है इस चीज़ के, आप जानते हो, एलपीजी रिफॉर्म्स मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं ये भी सारी चीज़ें। एलपीजी का मतलब क्या है? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। यहाँ से हमें पता लगता है ना 1991 में आके कि हालत कितनी ख़राब हो रखी है। जब फॉरेन रिजर्व्स बहुत ही कम दिनों के बचे थे, तब हमने क्या सोचा, नहीं यार हमें अपनी economy को ओपन अप करना पड़ेगा, ऐसे नहीं रह सकते बंद बंद के, नहीं हमें अपनी economy को ओपन करना पड़ेगा। तो उस टाइम हम ओपन करते हैं, लिबरलाइजेशन होता है, प्राइवेट सेक्टर की एंट्री थोड़ी बढ़ा देते हैं, बाहर से प्लेयर्स भी कहीं ना कहीं Indian economy में पार्टिसिपेशन करते हैं। ये जो सारी चीज़ें थी, लाइसेंस राज वाली चीज़ें थी, इनको ख़त्म करने की कोशिश करी जाती है। तो एक सीरीज़ ऑफ ना स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स यहाँ पे लिए जाते हैं ताकि हमारी जो economy है उसको हम बेहतर ढंग से शेप कर पाएँ। ये थे एलपीजी रिफॉर्म्स, क्योंकि ऑलरेडी हमने डिस्कस किए हुए हैं पिछले चैप्टर्स के अंदर, तो मुझे नहीं लगता कि सेम चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करके आपका भी टाइम वेस्ट करूं, है ना। बाकी जिन्होंने नहीं देखा हुआ वो प्लानिंग वाला टॉपिक देखो, वहाँ बहुत डिटेल में हमने ऑलरेडी चीज़ें समझी हुई हैं। गेटिंग it? ये बुक में ना थोड़ा सा कुछ चीज़ें बार बार रिपीटेड हैं, तो वो पॉइंट मुझे समझ नहीं आया उस चीज़ का। ऑलरेडी हम ये पढ़ चुके हैं काफ़ी डिटेल के अंदर एलपीजी रिफॉर्म्स, तो वहाँ पर से आपने I am sure आपको सारी चीज़ें याद भी होंगी। तो उस अकॉर्डिंगली ना हमारी जो पॉलिसीज़ थी उसके अंदर थोड़ा हमें बदलाव देखते हुआ मिल जाता है कि अकॉर्डिंगली कैसे कैसे चीज़ें करनी है। डी लाइसेंसिंग करते हैं, जो पब्लिक सेक्टर हमने बोल रखा था कि हाँ यार यहाँ पे सिर्फ यही सरकार ही हो सकती है, वो धीरे धीरे हम ओपन अप करने लगे कि यार ठीक है प्राइवेटाइजेशन करते हैं, सरकार का रोल कम करो, हमारा फोकस बदलता है एक तरह से, ठीक है। तो ये सारे चेंजेस हमें 1991 के अंदर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। आगे एक दो चीज़ें हमें और पढ़नी है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। हमने ना देखो कई बार बात करी पीएसयू, पीएसयू, पीएसयू के बारे में, पर शायद कहीं हमने डिफाइन नहीं किया कि पीएसयू आखिर होता क्या है। देखो मान लो एक कंपनी है आपकी, ठीक है, अब यहाँ पर इस कंपनी के कुछ मालिक होंगे, बिल्कुल होंगे, तो उस कंपनी की ओनरशिप किसके पास है उस हिसाब से तो उसका मालिक डिसाइड होगा, बिल्कुल सही बात है। और अगर किसी कंपनी का जो ओनरशिप है या जो स्टॉक है वो अगर 50% या 51% जनरली बोल देते हैं, अगर वो 51% या उससे ज़्यादा आपका सरकार के पास है तो हम क्या बोलेंगे, उसको पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बोल देंगे। पॉइंट बहुत ही सिंपल सा है, अगर कोई कंपनी है जिसके 50 परसेंट या इक्यावन परसेंट से ज़्यादा जो शेयर्स हैं वो आपकी सरकार के पास हैं, तो अकॉर्डिंगली इसको क्या बोलेंगे हम, पीएसयू बोलेंगे। बहुत सिंपल डेफिनेशन है। अब आपके दिमाग में आएगा सर सरकार कौन सी, क्या ये सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहा है या स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा है? देखो कोई भी हो उसको हम पीएसयू ही बोलेंगे, समझे इस बात को। तो ये जो हो सकती है आपकी यूनियन गवर्नमेंट हो सकती है, स्टेट गवर्नमेंट हो सकती है, आपकी टेरिटोरियल गवर्नमेंट हो सकती है, तो कैसी भी सरकार हो, बस सरकार के पास है ना शेयर पचास परसेंट या इक्यावन परसेंट से ज़्यादा, तब उसको उसको हम क्या बोल देंगे, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बोल देंगे। उसके आगे फर्दर डिफ्रेंशिएशन करना हो तो जैसे आपने ना सीपीएसई सुना होगा, सीपीएसई क्या है, central public sector enterprises. Enterprises वही सेम चीज़ है। तो यहाँ पर हमने स्पेसिफाई कर दिया सेंट्रल, तो यानी कि हमें यहाँ पे पता लग गया किस तरह की सरकार है। पीएसयू सिंपली बोले तो कोई भी हो सकता है, सीपीएसई बोल दिया तो कहीं ना कहीं वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का हमें रोल देखने को मिल जाता है। ठीक है, अब देखो एक चीज़ इमेजिन करना, ये इतने सारे आप लोग ना पीएसयू सुनते हो, ठीक है ना, गेल, ठीक है ना, और भी बहुत सारे जो आपके ऑयल इंडिया लिमिटेड हो गया, इतने सारे आप पीएसयूज देखते ही हो, बहुत सारे लोगों ने आप में से उनमें अप्लाई भी किया होगा अलग अलग उनके अंदर। तो यहाँ पर ना अब आप खुद सोचो, एक कोई कंपनी है, ठीक है ना, ये किसकी है, ये सरकार की कंपनी है क्योंकि पीएसयू है ये। तो आपको नहीं लगता कि पीएसयू का इसके अंदर, मतलब इस पीएसयू के अंदर सरकार का हस्तक्षेप हो सकता है? हस्तक्षेप मतलब इंटरफेरेंस हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। और अगर देखो कई बार मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा इंटरफेरेंस गलत ही होता है या फिर इंटरवेंशन गलत ही होता है, पर कई बार ऐसा भी तो हो सकता है कि सरकार इनके ऊपर दबाव डाले, कुछ ऐसी चीज़ें कराए, एक्सेसिवली पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की वजह से इनके इनका नुकसान हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो हमें ना पता क्या करना चाहिए, इन पीएसयूज को थोड़ी ऑटोनॉमी देनी चाहिए। ऑटोनॉमी मतलब कि भैया आप अपने हिसाब से काम करो, ऐसा नहीं कि सरकार के दबाव में आके काम करो। हो सकता है सरकार चाहे कि यार इस बंदे को आप रखो अपने काम के ऊपर, या फिर ऐसा करो वैसा करो, ये चीज़ मत करो, लोगों को खुश करो, वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए कुछ काम करे, हो सकता है ना। तो इनको तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी ऐसा काम करने के अंदर, अगर कहीं ना कहीं ना हर बार नेताजी आके कुछ ना कुछ करवाते रहेंगे। मैं यहाँ पे किसी पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं कर रहा, बस आपको समझा रहा हूँ कि ऐसी चीज़ पॉसिबल हो सकती है। तो यहाँ पर अगर इस पीएसयू को अच्छे से काम करना है तो आपको नहीं लगता कि इसको यार ऑटोनॉमी होनी चाहिए कि भैया अपनी मर्जी से काम करो? ऐसा नहीं है, आप ये मत देखो कि सरकार क्या सोचेगी, आप कहीं ना कहीं आपका काम क्या है, लोगों की भलाई के लिए काम करना और कहीं ना कहीं अच्छा मतलब कि ऐसा बिजनेस करना जो कि अकॉर्डिंगली देश के इंटरेस्ट में हो, लॉस ना करो आप कहीं ना कहीं, है कि नहीं, यही इसका काम होगा। तो इसको ऐसा काम करने के लिए थोड़ी ऑटोनॉमी चाहिए, थोड़ी छूट चाहिए। हर डिसीजन ऐसा ना हो कि सरकार से पूछना पड़ रहा है कि भैया भाई ये कर लें या ना करें, वो नहीं ना होना चाहिए। तो हमने पता क्या किया, हमने इन पीएसयूज को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया, ठीक है। उसके हिसाब से क्या होगा, अगर मान लो एक कंपनी अच्छा कर रही है तो हम उसको बोलेंगे तुम और बड़ा बन जाओ, हम तुम्हें और ऑटोनॉमी दे देंगे।
समझे इस बात को? मान लो आप ना, आप भी क्या करते हो, जैसे फॉर एग्जांपल एक मान लो कोई कंपनी है, एक कंपनी में कोई बंदा काम कर रहा है, उसका मैनेजर ना हर काम के ऊपर उसको टोकता रहता है कि अब ये कर, अब ऐसे कर, अब ऐसे कर, ऐसे कर। ये नीचे वाला बंदा ना खुश नहीं हो रह पाएगा कभी, क्योंकि उसको पता है उसको माइक्रो मैनेज किया जा रहा है। पर अगर इसको पता लगे कि अगर मैं थोड़ा सा अच्छे से काम करूंगा, अगर मेरी अच्छी ग्रोथ होगी, तो कल को ना मेरे पास खुद के पास डिसीजन मेकिंग पावर होगी, मैं खुद अपने हिसाब से काम कर पाऊंगा। ठीक है, कल को मैं और बड़ा बनूंगा तो अकॉर्डिंगली मेरे पास थोड़ी और ऑटोनॉमी होगी, फिर मैं कहीं ना कहीं और अच्छे से काम कर सकता हूँ। तो यहाँ पर भी इन पीएससी को इसी तरह से दर्जे में बांटा गया है। अगर आप निचले दर्जे में हो तो आपके पास कुछ ऑटोनॉमी है, कुछ डिसीजन आप ले सकते हो। अगर आप अच्छा काम करते हो तब कहीं ना कहीं आपको ऊपर वाली ब्रैकेट में ले आएंगे। ऊपर वाली ब्रैकेट के अंदर आपको थोड़ी और पावर मिलेगी, थोड़ी और ऑटोनॉमस मिलेगी, उससे और अच्छा काम करते हो तो और ऊपर चले जाओगे। तो इस तरह से आपको ना प्रमोट किया जा रहा है, आपको बोला जा रहा है कि आप अच्छा काम करो, आप रिजल्ट्स लेकर आओ एंड अकॉर्डिंगली आप अपने डिसीजन आप खुद लो। बढ़िया बात है। अगर मान लो कोई इंसान अच्छा काम कर रहा है तो हर जगह पे मैनेजर को टोकने की जरूरत नहीं ना ऊपर से, समझ पाए इस चीज़ को? तो यही चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। तो पहली बात तो ये समझो, जो मैं बात कर रहा था सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की, तो ये कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा एडमिनिस्टर किए जाते हैं? तो मिनिस्ट्री का नाम ध्यान रखना, this is ministry of heavy industries and public enterprise. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, भूलना मत। अगर डिपार्टमेंट पूछे तो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, और जब मैं बात करता अलग अलग दर्जों में इनको डिवाइड किया गया है, तो ये तीन दर्जे हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एक होता है आपका mini Ratna category one and two, एक होता है आपका नवरत्ना, एक होता है आपका महारत्ना। ये अलग अलग तरह से हमने तीनों दर्जों के अंदर यहाँ पर इसको डिवाइड कर दिया। ठीक है सर, ये बात तो यहाँ पे समझ आ गई। अब इनको एक बार समझते हैं तीनों है क्या, मिनी रत्ना, नवरत्ना, महारत्ना। जैसे फॉर एग्जांपल ना, ये मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज की वेबसाइट पे जाओगे तो मैंने ये स्क्रीनशॉट वहीं से लिए हैं आपकी मिनिस्ट्री की वेबसाइट से। तो यहाँ पर नोटिस करना, मिनी रत्ना नाम से ना अभी मिनी की बात हो रही है, महा पे जाएंगे, मिनी, नवरत्ना, महारत्ना ऐसे जाएंगे, पर सबसे पहले हमें मिनी रत्ना के बारे में पढ़ना है। मिनी रत्ना के अंदर ना दो कैटेगरीज हैं आपकी, कैटेगरी वन और कैटेगरी टू। ठीक है, अब एक कंपनी क्या चाहेगी, जो सीपीएसई है वो चाहेगी कि मुझे मिनी रत्ना का स्टेटस मिल जाए। कैसे मिलेगा उसको स्टेटस? ये देखो, ये कैटेगरी टू का पहले पढ़ो। अगर कोई पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जिसका जो प्रॉफिट है पिछले तीन साल का, जिसने पिछले तीन साल लगातार प्रॉफिट किया है एंड पॉजिटिव नेटवर्थ है, नेटवर्थ में आपको फाइनेंशियल वाला जो चैप्टर था ना, आई थिंक सिक्स्थ या सेवन चैप्टर था, बहुत डिटेल में डिस्कस किया था नेटवर्थ, तो वो अगर पॉजिटिव है तब कहीं ना कहीं आप एलिजिबल हो कि आपको मिनी रत्ना टू का स्टेटस मिल जाएगा। क्या कंडीशन थी कि एक तो आपकी पॉजिटिव नेटवर्थ हो और पिछले तीन साल आपने कंटिन्यूसली प्रॉफिट किया हो, तो अकॉर्डिंगली आपको मिनी रत्ना वन का स्टेटस मिल जाएगा। बाकी और भी चीज़ें हैं, आपने अगर लोन लिया है मान लो किसी के साथ ना, किसी से, तो कहीं ना कहीं आपने डिफॉल्ट ना किया हो, मतलब लोन लिया हो तो पक्का पे बैक किया हो उसको, ऐसा नहीं कि आपने लोन लिया था पर आप उसको पे नहीं कर पाए, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। और सरकार के ऊपर भी डिपेंडेंट ना हो कि बजटरी सपोर्ट के लिए कि सरकार पैसा देगी तब हम काम कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं दे पाएंगे।
अगर ऐसा चीज़ है तो आपको ये स्टेटस नहीं मिल पाएगा, ठीक है ना। तो स्टेटस चाहिए तो आपका प्रॉफिट हुआ होना चाहिए, नेटवर्थ होनी चाहिए पॉजिटिव के अंदर, एंड बाकी की जो दो कंडीशंस। अब अगर आप यहाँ तक पहुँच गए तो आपको ये स्टेटस मिल जाएगा, ठीक है ना। इसके देखो फ़ायदे हो सकते हैं बहुत सारे कि अगर आपको मान लो कोई नया प्रोजेक्ट लगाना है तो वहाँ पर गवर्नमेंट के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है, गेटिंग इट, कुछ हद तक, मतलब एक सर्टेन लिमिट तक, राइट। जैसे मैं आपको बताऊं, अगर डेढ़ सौ करोड़ तक का ना आपको कोई प्रोजेक्ट करना है, कुछ खर्चा करना है, कुछ बड़ा खर्चा डेढ़ सौ करोड़ तक का, तो वहाँ पर आपको सरकार से परमिशन लेने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो वन फिफ्टी करोड़ तक की आपके पास ऑटोनॉमी है, इतना पैसा आप यहाँ पे खर्च कर सकते हो, ठीक है। एक इससे थोड़ा ऊपर का स्टेटस भी है जिसको बोलते हैं मिनी रत्ना कैटेगरी वन स्टेटस। अब ये क्या है, यहाँ पर वो एंटरप्राइज आएंगी जिन्होंने पिछले तीन साल में लगातार पहली बात तो प्रॉफिट किया है, एंड साथ ही साथ किसी एक साल के अंदर तीस करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट किया है टैक्स देने से पहले, लिखा ना प्री टैक्स, प्री टैक्स मतलब टैक्स देने से पहले। तो ये कंडीशन है कि लगातार तीन साल आपने प्रॉफिट किया हो, कितना मर्जी किया हो, पर उनमें से कम से कम एक साल जरूर ऐसा होना चाहिए जहां पर आपने तीस करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट किया हो। अगर ऐसी चीज़ है और साथ साथ पॉजिटिव नेटवर्थ है आपकी, तो आपको मिनी रत्ना वन का स्टेटस मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, अगर किसी को मिनी रत्ना वन मिल गया, यहाँ पर आपको तीन सौ करोड़ तक का खर्चा करना है ना अगर मान लो, तो भैया सरकार की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर कितना था आपका, डेढ़ सौ करोड़ था। तो पहले मिनी रत्ना टू था, कोई अच्छा काम किया उसने, अच्छा खासा ये, ये वाला जो फिगर था तीस करोड़ का, इतना प्रॉफिट कर लिया, तो ये आ जाएगा मिनी रत्ना वन के अंदर, उसको ज़्यादा ऑटोनॉमी मिल गई। तो इस तरह से ये चीज़ें वर्क करती हैं, तो फ़ायदा होता रहता है जो भी कंपनी, मतलब जो भी एंटरप्राइज कहीं ना कहीं अपग्रेड अपने आप को करती है, ठीक है। मान लो मिनी रत्ना भी थी, अब वो सोचे कि नहीं यार इससे और बड़ा बनते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आ सकती है नवरत्न कैटेगरी के अंदर। नवरत्न कैटेगरी के अंदर ना थोड़े कुछ और कंडीशंस भी होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल, ये आपको कंडीशन याद नहीं रखनी, बस एक बेसिक आइडिया बता रहा हूँ कि आपका net profit to net worth कैसा है, आपका प्रॉफिट कितना है, profit before interest and taxes कितना है, ठीक है ना। इस तरह से और भी चीज़ें जैसे अर्निंग पर शेयर, आप लिस्टेड हो तो अर्निंग पर शेयर कितनी है, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। उस हिसाब से अगर आपको लगता है कि हाँ अब नवरत्ना वाला स्टेटस मिल जाना चाहिए, तो इनको फिर क्या करेंगे, इनको यहाँ पर नवरत्ना का टैग यहाँ पर मिल जाएगा। और जैसा कि मैं आपको बता भी रहा था, यहाँ पर थोड़ी सी और ऑटोनॉमी मिल जाती है। सर कितनी ऑटोनॉमी यहाँ पे मिल गई है? यहाँ पर मिल गई है बेसिकली एक हज़ार करोड़ तक की, ठीक है ना। यहाँ पर इस तरह से आपको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी यहाँ पे देखने को मिल जाती है कि कहीं ना कहीं अगर मान लो टोटल अगर उनको करना हो तो एक हज़ार करोड़ तक की, और किसी प्रोजेक्ट के अंदर पैसा डालना हो तो वहाँ पर भी नेटवर्थ का भी कुछ लिंकेज होता है। पर ये नंबर्स इंपॉर्टेंट उतने नहीं है, आपको ना एक लॉजिक आना चाहिए कि अच्छा यार मूवमेंट कैसे हो रही है, क्या चीज़ें कंसिडर करी जाती हैं। नंबर्स तो इतना रेलेवेंट नहीं मैं मानता, ठीक है ना। और एक बार आप नवरत्न बन गए, उसके बाद तीसरी सबसे बड़ी जो क्लासिफिकेशन है वो आपकी हो जाती है महारत्न। अब महारत्न मान लो किसको बनना हो तो कैसे बनेगा? सबसे पहले तो ये कि उसको पास नवरत्न का स्टेटस होना चाहिए, ठीक है, कि नवरत्न है, नवरत्न वाली सारी कंडीशंस वहाँ पे है। ऊपर से आपकी जो इंडियन स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पर वो लिस्टेड होनी चाहिए और जो भी सेबी की गाइडलाइंस हैं उन सभी को फॉलो करती हो, ठीक है। उसके अलावा क्या होना चाहिए ना, उनका जो टर्नओवर है, ठीक है, वो पच्चीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए पिछले तीन साल के अंदर। नेटवर्थ होनी चाहिए पंद्रह हज़ार करोड़ से ज़्यादा, एंड उसी तरह से आपका जो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होना चाहिए वो पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो कंडीशंस और ऊपर ऊपर बढ़ती जा रही हैं। अब इतना सारा अगर आप चीज़ें मीट करते हो तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे महारत्न का स्टेटस दिया जा सकता है। समझ गए इस बात को? तो इस तरह से ये चीज़ें वर्क करती हैं। जैसे आज के टाइम के ऊपर आप देखते हो ना, जो आपका कोल इंडिया लिमिटेड है आपका, ठीक है ना, उसके अलावा अगर आप नोटिस करोगे जो आपका गेल है, ठीक है, आपका हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, ये सारे आपके महारत्न के अंदर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो नंबर था वो और बढ़ जाता है कि अगर आपको पाँच हज़ार करोड़ तक की आपको यहाँ पे फाइनेंशियल अटोनॉमी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो पॉइंट मेरा वही था कि किस तरह से आपकी फाइनेंशियल अटोनॉमी धीरे धीरे करके बढ़ती रहती है, starting from the mini Ratna category two, फिर mini Ratna category one, and accordingly आपका नवरत्ना एंड महारत्ना। तो ये चीज़ें इस तरह से वर्क करती रहती हैं, ठीक है। I know थोड़ा टेक्निकल एस्पेक्ट है ये, ये नंबर्स वगैरह देख के आप काफ़ी डर रहे होंगे, पर चिंता मत करो, यूपीएससी ने ज़्यादा क्वेश्चन इसके रिगार्डिंग कभी पूछे ही नहीं, ठीक है। बट एक बेसिक आइडिया ज़रूर होना चाहिए कि नवरत्ना क्या है, मिनी रत्ना क्या है, महारत्ना क्या है। डेली बेसिस के ऊपर आपके न्यूज़पेपर में चीज़ें आती रहती हैं। मेंस के अंदर भी कई बार इनके नाम वगैरह आप कोट कर सकते हो, कहीं यूजेज आ सकती है। industrial sector के ऊपर कोई मेंस के अंदर क्वेश्चन लिखना हो, वहाँ पर इनका जिक्र किया जा सकता है। तो इस तरह से इनको यूज़ कर सकते हो। एक बार पढ़ लो, मैं ये नहीं कह रहा कि हर नंबर रटने की कोशिश करो, क्योंकि बहुत मुश्किल हो जाता है हर नंबर को रटना, पर एक आइडिया ज़रूर लेके चलो। गेटिंग it? ठीक है, आगे चलते हैं। आगे ना देखो थोड़ा ना इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बारे में हमें समझना है कि मान लो हम इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बात करते हैं, हम मेजर कैसे करते हैं कि भैया कितनी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हुई या कितनी नहीं हुई। उसके लिए हमारे पास कुछ इंडिसेस हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक हमारे पास यहाँ पे आईआईपी देखने को मिलता है। आईआईपी क्या है? Index of industrial production. आप यहाँ पर फोकस करो, जैसे यहाँ पर ना हमारा देखा जाता है माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग एंड इलेक्ट्रिसिटी, ये तीन इसके कंपोनेंट्स हमें देखने को मिलते हैं, माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग एंड इलेक्ट्रिसिटी। अब यहाँ पर भी जो वेटेज है ना वो सबसे ज़्यादा किसका है? सबसे ज़्यादा वेटेज आपका मैन्युफैक्चरिंग का आ जाता है, दूसरे नंबर पे माइनिंग का एंड तीसरे नंबर के ऊपर इलेक्ट्रिसिटी का। इस तरह से इस वेटेज के हिसाब से ना हम कैलकुलेट करते हैं कि कितना आउटपुट बदला पिछले महीने, मतलब कितना था, इस महीने कितना है, पिछले साल कितना था, इस तरह से। तो ध्यान रखना ये क्या है, एक मंथली इंडेक्स है। यूपीएससी यहाँ पे इसको चेंज कर देगा तो गलत हो जाएगा। तो मंथली इंडेक्स है, कौन प्रिपेयर करता है इसको?
एनएसओ, आपका जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस होता है, पहले भी डिस्कस किया हुआ है, आपकी जो मोस्टली मिनिस्ट्री है, ministry of statistics and programme implementation, इसके अंदर हमें एनएसओ देखने को मिलता है। तो उस एनएसओ के द्वारा ये जो आईआईपी इंडेक्स है इसको यहाँ पे अकॉर्डिंगली प्रिपेयर किया जाता है। तो एक तरह से ना ये आउटपुट कैप्चर करता है कि कितना आउटपुट हुआ, कौन सी इंडस्ट्रीज ने कितना प्रोड्यूस किया, तो वो आउटपुट हमें मिलेगा, तो अकॉर्डिंगली हम कंपेयर कर पाएंगे कि पहले के मुकाबले में हम कितना ऊपर गए या कितना नीचे आए। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल समझाता हूँ, जैसे ये देखो, ये, ये थोड़ा ना कर्व पुराना है पर आप एग्जाम्पल समझना। जैसे ये देखो, ये अचानक से ना कर्व ऊपर था पहले, फिर नीचे हो गया, फिर ऊपर बढ़ा। ये क्या दिखाना चाह रहा है हमें? ये दिखाना चाह रहा है, ये टाइम देखो, ये टाइम कौन सा है? ये अप्रैल मई 2020 का टाइम है। और लॉजिक भी बन रहा है, ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का लॉकडाउन वन है। याद करो उस टाइम के ऊपर अप्रैल मई 2020, उस टाइम के ऊपर कहाँ से इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हुई होगी? नहीं हुई होगी, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन नहीं हुई होगी, तो कहीं ना कहीं उसका क्या हुआ, उसका आउटपुट नीचे आ गया। आउटपुट नीचे आएगा तो भैया नेगेटिवली होगा ना, पिछले कंपैरिजन में ऑब्वियसली हम नेगेटिव में गए होंगे, तो वो चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। फिर हमने धीरे धीरे करके रिकवरी करी और इस तरह से हम यहाँ पे आ गए। तो आईआईपी का इस तरह से हमें पता लगता है कि पहले के कंपैरिजन में हम कैसे ग्रो कर रहे हैं, क्या पॉजिटिवली ग्रो कर रहे हैं, क्या नेगेटिवली ग्रो कर रहे हैं, क्या ग्रोथ रेट बढ़ रही है, कम हो रही है, क्या चीज़ें हो रही हैं, वो सारी चीज़ें आईआईपी यहाँ पे बता देता है हमें। ठीक है, अब एक चीज़ और, यहाँ पर हमें एक बेस ईयर भी पता होना चाहिए। तो यहाँ पे बेस ईयर जो आता है ना, ये 2011-12 आता है। जीडीपी वगैरह के लिए भी हमने डिस्कशन किया था बेस ईयर का बहुत डिटेल के अंदर, बेस इफेक्ट भी मैंने यहाँ पे आपको समझाया था, तो प्लीज़ किसी ने नहीं देखा, चैप्टर नंबर टू के अंदर हम ये चीज़ डिस्कस कर चुके हैं, तो प्लीज़ वहाँ पे जाके उसको गो थ्रू कर लेना। एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि यहाँ पर ना इनफॉर्मल सेक्टर एक्टिविटीज़ को नहीं लिया जाता। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर फॉर्मल और इनफॉर्मल क्या होता है। देखो ये भी ना हमने चैप्टर नंबर फोर है जहाँ तक मुझे याद है, अनएम्प्लॉयमेंट टॉपिक, वहाँ पर हम फॉर्मल इनफॉर्मल पढ़ के आए हुए हैं। तो मैं हर बार यही बोलता हूँ, आप पिछले चैप्टर से अगर पढ़ के आ रहे हो ना, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली समझने में। मैंने समझाया हुआ है कि जो इनफॉर्मल सेक्टर होता है, जहाँ पे कहीं ना कहीं आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस उतने नहीं फॉलो किए जाते, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे वर्किंग आवर्स का उतना नहीं होता, या फिर कहीं ना कहीं आपको सोशल सिक्योरिटी आपको हो सकता है ना प्रोवाइड हो, ठीक है ना। तो उस तरह की जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर एक्टिविटी यहाँ पे हो रही है, वो यहाँ पे कैप्चर नहीं होती, यहाँ पे फॉर्मल सेक्टर वाली एक्टिविटी यहाँ पे कैप्चर हो जा रही है। तो ये पॉइंट्स आपको ना सारे पॉइंट्स के अंदर यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, ठीक है। ये भी हमने पढ़ लिया। एक आता है index of eight core industries. अब पहली बात तो ये समझो, यहाँ पर हमारे पास ना टोटल आठ कोर इंडस्ट्रीज होती हैं, ठीक है। सर कौन सी आठ कोर? ये आठ।
इनको ना आपको इसी ऑर्डर में याद रखना है। पहली बात तो इनके नाम पता होना चाहिए आठों के आठों कोर सेक्टर्स के। दूसरी बात, इनको आपको इसी ऑर्डर में याद रखना है। क्यों याद रखना है? क्योंकि 2015 या 2016 का एक बार क्वेश्चन देखना, उन्होंने ऑर्डर ही पूछ लिया था, कौन सा सबसे ज़्यादा है, कौन सा सबसे कम है। तो we need to remember this in this particular order. जैसे फॉर एग्जांपल सबसे ऊपर आता है आपका पेट्रोलियम एंड रिफाइनरी प्रोडक्शन, दूसरे नंबर के ऊपर आता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, फिर आ गया आपका स्टील, फिर आ गया आपका कोल, फिर crude oil, natural gas, cement and fertiliser. पर इनको सर कोर कहते क्यों है, why are they being called core? देखो कोर सेक्टर्स को इसलिए कोर कहा जाता है क्योंकि अगर हम देखें ना, अभी डिस्कस किया ना IIP, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, उसके अंदर ये जो आठ सेक्टर्स हैं इनका बहुत इंपॉर्टेंट contribution है। मैं सही बताऊं तो 40% जो contribution है ना वो इन्हीं आठ कोर सेक्टर्स से आता है। तो यानी कि इनका इंपॉर्टेंस बहुत है। अगर आपने इन आठ सेक्टर्स का एक आइडिया लगा लिया ना कि ये आठ सेक्टर कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, हमें ओवरऑल इंडस्ट्री का एक आइडिया लग जाएगा कि पूरी इंडस्ट्री हमारी काम कैसे कर रही है। इस वजह से इनको कोर सेक्टर बोला जाता है। साथ में ही बाकी बहुत सारे सेक्टर्स हैं जो इनके ऊपर निर्भर हैं। अब आप खुद देखो यार, अगर आपकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन अच्छी नहीं है तो क्या आपको लगता है बाकी सेक्टर अच्छे परफॉर्म कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। रिफाइनरी प्रोडक्शन उतनी अच्छी नहीं है तो बाकी सेक्टर्स के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट होगा ही होगा। उस तरह से बाकी चीज़ें भी हैं, कोल प्रोडक्शन हो गया आपका, स्टील प्रोडक्शन हो गया, ये सारी चीज़ें उसी को कहीं ना कहीं इंडिकेट करती हैं। इस वजह से इनका नाम क्या रख दिया गया है, eight core industries. I hope ये भी आप यहाँ पे समझ गए होंगे। उसी तरह से एक और हमारा यहाँ पे इंडस्ट्रियल आउटपुट को कैप्चर करने के लिए एक चीज़ आती है जिसको बोलते हैं हम क्या, ASI। अब नाम में क्या है, एनुअल। एनुअल मतलब साल में एक बार होने वाला। तो यानी कि कैसे होगा ये आपका एक साल में, मतलब this is published annually. Annually किसके द्वारा, आपके NSO के द्वारा, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा ये चीज़ अकॉर्डिंगली पब्लिश करी जाती है। अब यहाँ पर भी आपको ध्यान में रखना है, NSO मैंने आपको बता ही दिया, ये मोस्टली मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ठीक है ना, तो वो तो आप जानते ही हो। और यहाँ पर भी आपकी जो ऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग है ना, वही यहाँ पे अकॉर्डिंगली कवर होती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। बाकी क्या होता है ना, जो अनऑर्गेनाइज होता है उसका डेटा भी पाँच पाँच साल के बाद ये कैप्चर करते हैं, ठीक है ना, तो अनऑर्गेनाइज वाला अलग से होता है। बाकी इसके अलावा कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे मान लो कोई डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ काम हो रहा है, वो यहाँ पे कवर नहीं होगा, ठीक है ना। आपके कुछ गैस स्टोरेज के रिगार्डिंग हो गया, रेलवे की वर्कशॉप्स के अंदर काम हो गया, वो सारी चीज़ें यहाँ पे काउंट नहीं होती। तो बेसिकली ना वो फैक्ट्रीज देखी जाती हैं जो आपकी फैक्ट्रीज एक्ट 1948 के अंतर्गत आपकी जो फैक्ट्रीज आती हैं वो यहाँ पर इसके अंतर्गत यहाँ पे काउंट करी जाती हैं, जो भी रजिस्टर्ड होती हैं उनको देखा जाता है। बेसिकली अगर तो वो बिजली से चल रही हैं, अगर वो पावर से चल रही हैं, कहीं ना कहीं वहाँ पे अगर दस वर्कर्स हों, और अगर वो बिना बिजली के चल रही हैं तो वहाँ पर बीस हज़ार वर्कर्स हो। ठीक है, ये है कि वहाँ पे पावर है, यहाँ पे अगर वो विदाउट पावर काम कर रहे हैं, किसी भी तरह की विदाउट पावर, तो वहाँ पर अगर ट्वेंटी वर्कर्स काम करते हैं ना तो उनको देखा जाता है, समझ गए। तो कोई छोटी ऑर्गेनाइजेशन हो जो इनसे कम हो तो उनको नहीं काउंट किया जाएगा। उसके अलावा जो भी होंगे कि मोर देन टेन एम्प्लॉयज़ काम करते हैं इन पावर वाले केसेस के अंदर, और मोर देन ट्वेंटी एम्प्लॉयज़ अगर काम करते हैं विदाउट पावर वाले केसेस के अंदर, तो वहाँ पर इसको काउंट किया जाता है under this annual survey of industries. तो ये थोड़ा सा ए एस आई के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। ठीक है, एक और भी चीज़ हमें पढ़नी है, that is P M I, purchasing managers index. ये क्या पढ़ क्या रहे हैं हम? पढ़ रहे हैं इंडिसेस। हम देखने की कोशिश कर रहे हैं कि यार इंडस्ट्रियल आउटपुट है कैसा, are we growing, are we going back, कैसे चल रहा है, इंडस्ट्रीज आगे चल रही हैं, पीछे चल रही हैं, फ्यूचर कैसा है हमारा, ये सारी चीज़ें देखने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए हमारे पास ये अलग अलग तरह के इंडेक्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब पी एम आई के ऊपर आओ, परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स, क्या मतलब है इस चीज़ का, समझने की कोशिश करना। मान लो मैं हूँ, ठीक है, और मैं ना देखना चाहता हूँ कि यार फ्यूचर में क्या चीज़ होने वाली है। जैसे अभी चल रहा है आपका अक्टूबर, मैं मान लो नवंबर के लिए देखना चाहता हूँ या अगले एक महीने के लिए देखना चाहता हूँ कि अगले एक महीना कैसा रहेगा। तो मैं पता क्या करूँगा, मैं जाऊँगा कंपनी के मालिक के पास। लेट से एक कोई कंपनी उठाई मैंने, मैं उस कंपनी के मालिक के पास गया, ठीक है, उस कंपनी के मालिक से मैं कुछ सवाल जवाब करूँगा, ठीक है। क्या सवाल करूँगा, मैं उससे पूछूँगा कि भाई क्या लग रहा है अगला एक महीना कैसा रहने वाला है, तो मुझे कुछ बताएगा वो चीज़ें, ठीक है। फिर मैं आगे और पूछूँगा कि नए ऑर्डर आ रहे हैं या नहीं आ रहे, नए ऑर्डर ज़्यादा आ रहे हैं, कम आ रहे हैं, या उतने ही आ रहे हैं जितने पहले आए थे। गेटिंग it? Factory में ऐसा तो नहीं कि सामान बना रहे हो पर वो बिक नहीं रहा, क्या लगता है अगले एक महीने में ज़्यादा बिकेगा, कम बिकेगा, कैसे बिकेगा, समझे? इस तरह के मैं उससे बहुत सारे सवाल पूछूँगा, उन सवालों के वो अलग अलग जवाब देगा। किसी सवाल का हो सकता है वो जवाब दे कि यार ये पिछले महीने से बढ़िया जाएगा, कुछ सवालों का जवाब देगा यार जितना पिछले महीने हुआ था ना उतना की होगा। कुछ चीज़ों का वो हो सकता है जवाब ऐसे दे जहां वो बोलेगा क्या, जहां वो बोलेगा कि पहले महीने पहले अच्छा हो रहा था, अब अगले फ्यूचर में मुझे लगता है खराब जाएगा। यही तीन पॉसिबिलिटी है, तो अच्छा होगा या उतना ही रहेगा या खराब जाएगा। तो इस हिसाब से ना मैं एक डेटाबेस कलेक्ट कर लूँगा, उस डेटाबेस को अकॉर्डिंगली एनालाइज करूंगा एंड इस तरह से मैं फ्यूचर की प्रेडिक्शन कर सकता हूँ कि दुनिया दुनिया भर में नहीं कि हम हम फ्यूचर में कहाँ जाने वाले हैं। समझे इस बात को? मैं इसको ना आपको फॉर्मूला दिखाता हूँ, फिर आप ज़्यादा बेटर समझोगे। पहली बात तो ना कि किन चीज़ों के ऊपर देखा जाता है, ये सारी चीज़ों के ऊपर। जैसे फॉर एग्जांपल नए ऑर्डर हो गया, एम्प्लॉयमेंट कैसा है, सप्लाई डिलीवरीज कैसी हैं, प्रोडक्शन हो रही है नहीं हो रही, इन्वेंट्री मतलब आपके जो सामान पड़ा हुआ है जो आपने बनाया हुआ है वो सारी चीज़ें कैसी हैं। तो उसके बाद ना ये फॉर्मूला लगता है, यहाँ पर समझना इस फॉर्मूला को कैसे बनाए। ये पी वन का अर्थ होता है परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस, जिसका उसने बताया कि इंप्रूवमेंट होएगी।
कहने का मतलब क्या, अगर मैंने उससे पूछा कि क्या लगता है फ्यूचर में चीज़ें बढ़िया होने वाली हैं इससे आज, आज के टाइम से, अगर बोलता है कि हाँ फ्यूचर बहुत ब्राइट है, तो मैं उसको पी वन में काउंट कर लूँगा। तो अगर मान लो मैंने उससे सौ क्वेश्चन पूछे ना, तो हो सकता है तीस सवालों का उसने जवाब दिया हो कि फ्यूचर बहुत बढ़िया होने वाला है। मान लो मैं उससे पूछता ना कि, कि क्या आपका क्या लगता है नए ऑर्डर ज़्यादा आ रहे हैं, कम आ रहे हैं, उतने ही आ रहे हैं, वो बोलता है ज़्यादा आने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं मैं उसको काउंट करूंगा पी वन के अंदर। पी वन का अंदर मतलब वो चीज़ें जहाँ पे इंप्रूवमेंट आ रही है। उसी तरह से पी टू क्या है, पी टू वो वाले क्वेश्चंस हैं, उतने परसेंटेज क्वेश्चंस हैं जिनमें हमें क्या देखने को मिल रहा है, जिनमें हमें देखने को मिलेगा क्या, नो चेंज। नो चेंज का मतलब कोई भी बदलाव नहीं, जैसा पहले था वैसा ही अब रहेगा। मान लेते हैं चालीस क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका उसने बोला यार वैसा ही है जैसा पहले चल रहा था। फिर पी थ्री क्या है, फिर पी थ्री वो वाले परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस हैं जिसमें उसमें तो पता है क्या लग रहा है, उसको लग रहा है कि एक डिक्रीज आएगा या डिप्रूवमेंट आएगी। कहने का मतलब क्या कि पहले ऑर्डर ज़्यादा आ रहे थे, अब मुझे लगता है फ्यूचर में ऑर्डर कम आएंगे। अगर मान लो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आ गया तो मुझे लगे ना यार अब तो ऑर्डर नहीं आने वाले, अब तो चीज़ें दिक्कतें आएंगी, तो वो वाली चीज़ें मैं पी थ्री में काउंट कर लूँगा। तो लेट से चालीस क्वेश्चन ऐसे हैं, क्योंकि मान लो मैंने अगर सौ क्वेश्चन माने ना तो उसमें से टोटल सौ ही होंगे। ये मान लो तीस वो थे जिनमें मुझे लगा कि अब चीज़ें बहुत बेहतर होने वाली हैं, चालीस में लगा उतनी ही रहने वाली हैं, चालीस में लगा कि अब चीज़ें खराब होने वाली हैं। तो बस अब क्या करूँगा, ये P one P two P three को मैं यहाँ पे डाल दूंगा। अगर मान लो पी वन यहाँ डालता हूँ, पी वन इंटू वन ये बना कितना, ये बना आपका थर्टी, ठीक है, thirty into one is thirty. P two कितना है, पी टू है आपका फोर्टी, तो फोर्टी को क्या करूंगा, पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा। और आखिरी आपका पी थ्री क्या है, पी थ्री आपका फोर्टी, ये बना फोर्टी इंटू जीरो। जरा काउंट करो इसको, थर्टी, ये फोर्टी इंटू पॉइंट फाइव बना ट्वेंटी, फिफ्टी बन गया और प्लस जीरो, तो नेट वैल्यू क्या आई पचास। टोटल इसको ऐड करोगे ना तो आपका नंबर आएगा पचास। क्या मतलब इस चीज़ का, देखो होता क्या है ना, यहाँ पर हमें पीएमआई की तीन तरह की वैल्यूज आ सकती हैं। एक हो सकती है ग्रेटर देन पचास, एक आ सकती है पचास के इक्विवेलेंट, एक आ सकती है पचास से कम। पर मतलब क्या है पचास का, पचास का मतलब ये है कि अगर आपकी वैल्यू आई फिफ्टी, इसका अर्थ ये है कि जो चीज़ें अभी महीने हो रही हैं ना, इस टाइम पे हो रही हैं, वैसी ही हम फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ना हालात बढ़िया होंगे ना हालात ख़राब होंगे। अच्छा ठीक है, अगर ये नंबर पचास से बढ़ गया, मान लो पचपन साठ ऐसे कुछ नंबर आया, उसका अर्थ क्या है, उसका अर्थ बहुत सिंपल सा है कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फ्यूचर में हालात बढ़िया होने वाले हैं। अगर नंबर आया पचास से नीचे, forty six, forty five, forty four, तो इसका क्या मतलब, इसका मतलब है सिचुएशन खराब होने वाली है फ्यूचर के अंदर। Do you get it? Simply सवाल पूछ रहा हूँ, सवालों में देख रहा हूँ क्या बेहतर हो रहा है, क्या वैसा ही रह रहा है, क्या खराब होने वाला है।
उनको सबको ऐड ऑन कर दिया इस तरह से मल्टीप्लाई करते हुए। अगर वो नंबर पचास से बड़ा आया मतलब सिचुएशन बढ़िया है, बेटर होने वाली है। पचास आया तो वैसी ही रहने वाली है, पचास से कम आया सिचुएशन खराब होने वाली है। आई होप ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। यही सारे पॉइंट्स मैंने इस स्लाइड के ऊपर लिख दिए हैं। जैसे ये लिखा ना, अ नंबर ग्रेटर देन फिफ्टी, क्या इंडिकेट करेगा? एक्सपेंशन, एक्सपैंड हो रही है चीज़ें। नंबर लेस देन फिफ्टी कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्शन, चीज़ें खराब हो रही हैं, कंट्रैक्ट हो रहा है, ये सारी चीज़ें। ध्यान रखने वाली बात यह है कि इनफॉर्मल सेक्टर एक्टिविटी को ये भाई साहब भी कैप्चर नहीं करते। यहाँ पर हमारे पास दो तरह का पीएमआई आता है, परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स, मैन्युफैक्चरिंग का भी आता है और सर्विसेज का भी। सर्विसेज भी देखेंगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर, पर आइडिया रखो कि मैन्युफैक्चरिंग का भी निकालते हैं हम, सर्विसेज का भी निकालते हैं। फिर कई बार हम दोनों को इसको कंबाइन करके एक कंबाइंड सी, कंबाइंड सीपीआई नहीं, कंबाइंड पीएमआई वो निकाल लेते हैं। समझे कि सर्विसेज का अलग निकला है, मैन्युफैक्चरिंग का अलग, दोनों को करके एक कंबाइंड पीएमआई भी हमारे सामने देखने को मिल जाता है। ठीक है ना। इनपुट स्टेज के ऊपर हम यहाँ पे देख रहे हैं, ये क्यों? अरे मैंने जैसे मैनेजर को पूछा ना, तो कहीं ना कहीं वो इनपुट स्टेज ही तो बताएगा कि इनपुट स्टेज के ऊपर चीज़ें कैसी हो रही हैं। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कौन निकालता कौन है इसको? इसको निकालता है एस एंड पी ग्लोबल। तो ये नाम भी आप ध्यान में रखोगे। किसी जगह के ऊपर आपको ये आई एच एस मार्केट भी मिल जाएगा, तो भी सेम ही चीज़ है, कोई फ़र्क नहीं है इसके अंदर। तो दोनों वर्ड्स यहाँ पे आपके ऑप्शन में, चाहे आई एच एस मार्केट हो या एस एंड पी ग्लोबल हो, दोनों के दोनों आंसर यहाँ पे करेक्ट होंगे। ठीक है, तो आई होप आपको ये पी एम आई भी, परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स भी अच्छे से समझ आ गया होगा। ठीक है, ये बात तो सर समझ आई। एक ना और टॉपिक दे रखा है आपके इस चैप्टर के अंदर, that is C S R. C S R क्या है? कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या अर्थ होता है इस चीज़ का? इसका मीनिंग बहुत ही सिंपल सा है। मान लो कोई कंपनी है, ठीक है, कंपनी मान लो अच्छा खासा पैसा कमा रही है, अच्छी बात है, कमाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, पर क्या आपको नहीं लगता कंपनी की प्रॉफिट कमाना एक चीज़ है, पर प्रॉफिट के साथ साथ कोई सोसाइटी के लिए भी उसकी जिम्मेदारी बनती है? बिल्कुल बनेगी यार। आप करोड़ों रुपया कमा रहे हो लेट से, आप थोड़ा हिस्सा उसका सोसाइटी को, इन्वायरमेंट को वो भी देना चाहिए, बिल्कुल। अब उसी चीज़ को मैंडेट किया गया है आपके कंपनीज एक्ट के अंदर, ठीक है ना। आप कंपनीज एक्ट के अंदर जाओ तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि अगर मान लो आप एक सर्टेन लिमिट के ऊपर हो तो अकॉर्डिंगली ना आपको अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा, बताऊंगा नंबर्स, डोंट वरी, अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा आपको कुछ सी एस आर एक्टिविटीज़ के अंदर देना पड़ेगा। इसी को बोलते हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक्चुअल में ना आपने शायद कुछ स्टूडेंट्स में आप में से ट्रिपल बॉटम लाइन के बारे में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा चिंता मत करो, आप जब एथिक्स पढ़ोगे तो वहाँ पर भी सर आपके साथ डिस्कस करेंगे ट्रिपल बॉटम लाइन के बारे में। एक्चुअल में कुछ नहीं है, यहाँ पर आपका ना थ्री पी का प्रिंसिपल फॉलो होता है। सर किसका? Three P. थ्री पी क्या है?
कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन है ना, उसको तीन पी के ऊपर फोकस करना चाहिए। एक तो है पीपल, लोगों के ऊपर। लोगों के ऊपर फोकस नहीं ना करोगे, आपकी ऑर्गेनाइजेशन एक दिन बंद होनी ही होनी है। आप प्लेनेट के ऊपर फोकस करो, एनवायरनमेंट के ऊपर भी आपको फोकस रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि भैया आप कुछ ऐसा काम कर रहे हो जिससे एनवायरनमेंट पॉल्यूट होए जा रहा है, होए जा रहा है, होए जा रहा है, तो कहीं ना कहीं वो गलत चीज़ कर रहे हो। तीसरा चीज़ है आपका प्रॉफिट। Economy भी तो रन करनी है कहीं ना कहीं, अगर प्रॉफिट ही नहीं होगा आपकी कंपनी को तो कहीं ना कहीं कंपनी को सस्टेन करना लंबे टाइम के अंदर बड़ी दिक्कत आ सकती है। तो थ्री पी के अंदर आता है पीपल, प्लेनेट और प्रॉफिट, ट्रिपल बॉटम लाइन के अंदर भी इसको जाना जाता है। चलो सर ये चीज़ें तो समझ आई, अब ये बताओ कि आखिर ये सी एस आर देना किसको है। यहाँ पे समझो कंपनीज एक्ट के अंदर ना ये चीज़ मेंशन कर रखी है कि आखिर इन चीज़ों के ऊपर आपने देखा होगा ना कई कंपनीज जैसे अलग अलग चीज़ों के ऊपर पैसा खर्च करती हैं। कई बार आपने देखा होगा किसी, you know, मैं आपको खुद बताता हूँ, मैं काफ़ी टाइम पहले एच पी में काम करता था, बहुत टाइम हो गया अब तो उस चीज़ को। तो वहाँ पर हमें भी अलग अलग सी एस आर एक्टिविटीज़ के लिए लेके जाया जाता था। तो कई बार गवर्नमेंट स्कूलों को उनको डस्टबिन देने, ठीक है ना, बच्चों को कई बार मतलब स्पोर्ट्स किट दे दिया, कई बार किसी जगह के ऊपर, ठीक है ना, वहाँ पे आ, क्या बोलते हैं, पेड़ लगा दिए, पेड़ लगाने के अंदर अपना contribution दे दिया, वहाँ पे पैसे खर्च कर दिए। इस तरह बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे करी जाती हैं। कुछ ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अंदर कर दिया, ब्लड डोनेशन के ऊपर कैंप लगा दिया तो वहाँ पर अकॉर्डिंगली पैसा खर्च कर दिया, इस तरह की चीज़ों के ऊपर। तो इन्वायरमेंट को कहीं ना कहीं सेव करने के अंदर जो काम किया जाता है या फिर कहीं ना कहीं पीपल के contribution के अंदर, वो सारे सी एस आर के अंदर आते हैं। चलो ये तो समझ आए, पर किसको देना किसको है? पहली बात तो ये समझो कि उस कंपनी का, ठीक है ना, उस कंपनी का हमें क्या देखना पड़ेगा, उस कंपनी का एक तो देखना पड़ेगा हमारे पास नेटवर्थ कितना है, क्या वो नेटवर्थ आपका 500 करोड़ से ज़्यादा है या नहीं है। अब नेटवर्थ का मतलब आपको पता है, ठीक है, हम ऑलरेडी फाइनेंस के चैप्टर के अंदर पढ़ के आ चुके हैं। तो नेटवर्थ क्या होना चाहिए आपका, 500 करोड़ से ज़्यादा। दूसरी चीज़, आपका टर्नओवर होना चाहिए कितना, 1000 करोड़ से ज़्यादा, ठीक है। एंड साथ ही साथ आपका नेट प्रॉफिट होना चाहिए, जो बेसिकली प्रॉफिट निकला, प्रॉफिट होना चाहिए 5 करोड़ से ज़्यादा। अगर आप इन कंडीशंस को मीट करते हो, अकॉर्डिंगली आप ये कंपनीज एक्ट के ये वाले प्रोविजन के अंतर्गत आते हो एंड आपको सी एस आर के अंदर contribution करना पड़ेगा। पर सर कितना पैसा देना है contribution के अंदर वो तो बताओ। वो आपको देना है, यहाँ पे लिखा है कम से कम दो परसेंट किस चीज़ का, एवरेज नेट प्रॉफिट का of the company made during the three immediately preceding financial years. क्या मतलब इस चीज़ का? मान लो इस साल की बात हो रही है, ठीक है, आप अभी पैसा खर्च करना चाहते हो, आप सोचो कितना करना है। अब हो सकता है ना, जैसे मान लो पिछले तीन साल का देखेंगे, हो सकता है पहले साल के अंदर आपने एक करोड़ कमाई करी थी, दूसरे साल के अंदर हो सकता है आपकी कमाई थी पाँच करोड़, तीसरे साल के अंदर कमाई लेट से आपकी हो जाती है लेट से तीन करोड़, ठीक है ना। तो अभी हम तीसरे साल के खत्म पे आ चुके हैं। अब हम देखेंगे पिछले तीन साल के अंदर हमने कितनी कमाई करी, कितनी हुई है, ये नौ करोड़ हुई है। इसका एवरेज लेंगे, एवरेज कितना होता है नाइन बाय थ्री, यानी कि तीन करोड़ आया आपका एवरेज प्रॉफिट।
ठीक है, एक साल में आपका एक करोड़ प्रॉफिट था, एक दूसरे साल में पाँच करोड़, तीसरे साल में तीन करोड़। एवरेज निकाला, एवरेज क्या होता है, sum by number, sum by number कितना आया, तीन करोड़। तीन करोड़ आपका एवरेज प्रॉफिट था पिछले तीन साल के अंदर। तो क्या ये पैसा देना है? अरे नहीं, ये नहीं देना, इसका दो परसेंट देना है। तीन करोड़ का आप दो परसेंट जो होगा पैसा वो यहाँ पर कंट्रीब्यूट करोगे। Do you get it? ये अब समझो, you have to contribute what, at least कम से कम दो percent of the average net profit. ये नेट प्रॉफिट हमने निकाला, उसका दो परसेंट हमें यहाँ पे देना है of the company made during the three immediately preceding financial years. तो ये आपको नंबर्स याद रखने चाहिए। यहाँ पे ये नंबर इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये वाला नंबर आपको बहुत बिल्कुल भी भूलना, दिस नंबर इज इंपॉर्टेंट कि दो परसेंट पिछले तीन साल के एवरेज नेट प्रॉफिट का। एंड साथ ही साथ ये नंबर्स भी आप ध्यान में रखोगे कि नेटवर्थ का क्या नंबर है, पाँच सौ करोड़ से ज़्यादा, टर्नओवर एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा और आपका नेट प्रॉफिट पाँच करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, तब आपके ऊपर ये चीज़ें एप्लीकेबल होती हैं। I hope आपको सी एस आर यहाँ पे चीज़ें समझ आ गई होंगी। जो गवर्नमेंट है ना, नई नई चीज़ें ऐड करती रहती है, जैसे फॉर एग्जांपल कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया था, उस टाइम भी बहुत सारी नई चीज़ें यहाँ पे ऐड ऑन कर दी गई थी जिनके लिए यहाँ पे सी एस आर एप्लीकेबल होगा। जैसे फॉर एग्जांपल एजुकेशन के प्रमोशन के लिए आप पैसा खर्च कर सकते हो, हंगर पॉवर्टी ख़त्म करने के लिए पैसा खर्च कर सकते हो। तो ये अलग-अलग यहाँ पे प्रोविज़न यहाँ पे बनाई गई हैं जहाँ पर आप अकॉर्डिंगली पैसा खर्च कर सकते हो। गेटिंग it? तो ये कुछ पॉइंट्स आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। देखो आपके चैप्टर के अंदर ना, जो आपकी बुक के अंदर चैप्टर्स के अंदर और भी चीज़ें दे रखी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अपना जो N C L T, national company law tribunal, उसके बारे में चर्चा कर रखी है। तो जो फाइनेंस वाला चैप्टर आप देख कर आओ, I think मुझे चैप्टर नंबर याद चैप्टर एट है या इस तरह से है, वहाँ पर हमने फाइनेंस के अंदर N C L T already discuss कर रखे हैं। तो यहाँ पर ना हो क्या रहा है, काफ़ी सारे टॉपिक्स बाद में आए हैं बट हम उनको ऑलरेडी फाइनेंस के अंदर डील करके आ चुके हैं। रीज़न बीइंग कि इनका लिंकेज था वहाँ पे। हम जब बाकी चीज़ें पढ़ रहे थे वहाँ पे, जब हमने, अ, लोन्स के रेजोल्यूशन की बात करी, वहाँ हमने एन सी एल टी डिस्कस किया। तो अगर आपको वो चीज़ मिसिंग है ना, please go through that finance chapter, I am sure आपको सारी चीज़ें वहाँ पे क्लैरिटी मिल जाएगी। बाकी एक छोटी सी चीज़ हमें और डिस्कस करनी है, that is N I M Z versus S E Z. देखो एस ई जेड तो शायद आपने सुना होगा, ठीक है ना, इसको स्पेशल इकोनॉमिक जोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। एस ई जेड काफ़ी एक पॉपुलर टर्म है जो कि बार-बार न्यूज़ में आती भी रहती है, ठीक है ना। ऑन द अदर हैंड आपका एन आई एम जेड की बात करूं तो this is what, this is national investment and manufacturing zone.
क्या मतलब है सर इस चीज़ का? देखो, क्लास की स्टार्टिंग के अंदर मैंने आपके साथ एक चीज़ डिस्कस करी। क्या बोला मैंने? हमें कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट करना पड़ेगा। बात ठीक है। रीज़न हमने देखा था कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर के अंदर कुछ इश्यूज थे, कुछ सर्विस सेक्टर के अंदर इश्यूज थे, उनको टैकल करने के लिए हमारे यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ काम आती हैं। तो उनको कैसे प्रमोट करें, कैसे और उनको सहूलियत दें, कुछ और फैसिलिटीज़ दें ताकि कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ कर आ पाएँ, वो चीज़ें भी तो करनी पड़ेंगी। और वहाँ पर ये चीज़ें हेल्प कर रही हैं। एक्चुअल में अगर आप देखोगे ना तो हुआ पता क्या, एक हमारे पास 2011 के अंदर एक पॉलिसी आती है जिसका नाम क्या है, एन एम पी, यानी कि नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2011। इस पॉलिसी के अंदर हम बात करते हैं कि एन I am Z हम यहाँ पे बनाएंगे। क्या होता है एन I am Z का? यहाँ पर ना एन I am Z के अंदर हम बहुत बड़े एरिया, वेरी लार्ज एरिया, ऐसे एरिया बनाएंगे जहाँ पर डेवलप्ड एरियाज उनको बनाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, पर काम क्या होगा उसके अंदर? उसके अंदर काम ये होगा कि यहाँ पर होगा क्या, वर्ल्ड क्लास लेवल के ऊपर ना मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी। तो जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी होनी चाहिए वो ऐसी होनी चाहिए जो कि आपके अपने आप में पूरी तरह से वर्ल्ड क्लास हो। ये फोकस रहता है किसका, एन I am Z का, यानी कि national investment and manufacturing zone का। अब आप खुद देखो ना, हमारा फोकस क्या हुआ यहाँ पे, हम इंडस्ट्रियल ग्रोथ को यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं, है कि नहीं? तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ प्रमोट होगी तो कहीं ना कहीं वो पूरा एरिया वहाँ पे डेवलप हो पाएगा, लोगों को अच्छे रोजगार मिलेंगे, तो पूरा एरिया ओवरऑल डेवलप हो जाएगा। ये इसका काम है। तो अलग-अलग एरियाज हमने यहाँ पे इस तरह से आइडेंटिफाई किए हैं। उसी तरह से जब मैं बात करता हूँ आपकी एस ई जेड की, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, दरअसल में कमेटी थी आपकी बाबा कल्याणी कमेटी, उनके द्वारा यहाँ पे इसके बारे में बताया गया था। तो ये नाम भी आप बाबा कल्याणी कमेटी का मेंशन कर सकते हो। यहाँ पर हमने किसकी बात करी, हमारा फोकस था एक्सपोर्ट प्रमोशन के ऊपर। अब आप जानते हो एक्सपोर्ट्स को प्रमोट करना अपने आप में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना। अगर एक्सपोर्ट प्रमोट होंगे तभी कहीं ना कहीं हम अपने जो टारगेट्स हैं वो अचीव कर पाएंगे, प्लस साथ ही साथ जो, अ, बाकी कंट्रीज़ के अंदर डिमांड है हम उनको मीट कर पाएंगे, और जो बहुमूल्य हमें डॉलर्स देखने को मिलते हैं वो सारी चीज़ें हमारे सामने आ सकती हैं। अब इसी वजह से हमारे पास एक्ट पास हुए, ठीक है, 2005 के अंदर, ठीक है, इसका जो एक्ट आया था एस ई जेड एक्ट 2005 के अंदर हमें देखने को मिला। काम क्या था इसका? काम जैसे मैंने आपको बताया एक्सपोर्ट प्रमोशन। तो दरअसल में ना इसको एक तरह से ड्यूटी फ्री इनक्लेव माना जाता है। नाम ध्यान से समझना, ड्यूटी फ्री इनक्लेव।
यहाँ पर एस के अंदर कुछ चीज़ें प्रोड्यूस होंगी, बिल्कुल ठीक बात है। अब यहाँ पर से कोई चीज़ प्रोड्यूस हो रही है तो कहीं ना कहीं कुछ हो सकता है उसके ऊपर ड्यूटी लगती हो, बट यहाँ नहीं लगेंगी। क्यों नहीं लगेंगी? क्योंकि देखो यहाँ पे कोई सामान बनाए, क्यों सामान बना रहे हैं? ताकि वो बाहर की किसी कंट्री में जाएँ, वहाँ पर सामान बिके। हमारा सामान बिकेगा कब? हमारा सामान तभी बिकेगा ना जब हमारा सामान सस्ता होगा। अगर इन प्रोडक्ट्स के ऊपर हम कुछ ना कुछ ड्यूटीज़ लगाएँगे तो क्या हमारा सामान सस्ता रहेगा? आंसर इज़ नो, नहीं रह पाएगा। तो इस वजह से ना इसको हम ड्यूटी फ्री इनक्लेव की तरह ट्रीट करते हैं। यहाँ पर इस ये सारी चीज़ें नहीं होती तो हमारे जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो काफ़ी चीप, काफ़ी सस्ते में यहाँ पे बन जाते हैं, ठीक है। और इसको ना हम एज अ फॉरेन टेरिटरी की तरह ट्रीट करते हैं, समझे? फॉरेन टेरिटरी की तरह ट्रीट क्यों किया जाता है? क्योंकि देखो अगर एक टेरिटरी से दूसरी टेरिटरी के ऊपर सामान जा रहा है तब कहीं ना कहीं उसके ऊपर कुछ चीज़ें लगेंगी, पर यहाँ पर अगर हमने उसके एक फॉरेन टेरिटरी की तरह ट्रेड किया तो अकॉर्डिंग ना उसके ऊपर कुछ भी हम यहाँ पे ड्यूटीज़ वगैरह नहीं लगा रहे। तो यहाँ पर जो इकोनॉमिक लॉज हैं वो भी कहीं ना कहीं थोड़े रिलैक्स होते हैं, ताकि फोकस ये रहे कि वहाँ पर पैसा आ पाए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए एंड साथ ही साथ वहाँ पे हम चीज़ों को एक्सपोर्ट कर पाएँ। तो ये फोकस रहता है आपका एस सी जेड का। आई होप आपको समझ आया होगा स्पेशल इकोनॉमिक जोन के बारे में। तो जो भी आपकी यू नो किस तरह की प्लानिंग होगी, किस तरह के गवर्नेंस स्ट्रक्चर होंगे, क्या क्या चीज़ें होंगी, वो थोड़ा बहुत यहाँ पे फ़र्क आता है, बट अकॉर्डिंगली आपको एक आइडिया लगा होगा कि इसका काम क्या था। कहीं ना कहीं आपका जो वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर वर्ल्ड क्लास प्रोडक्शन हो, ये काम इसका रहता है। और ऑन द अदर हैंड जो आपके स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, यहाँ पर आपके एक्सपोर्ट प्रमोशन का काम किया जाता है, ठीक है। तो ये आई होप आपको ये चैप्टर जो था ना आपको एक अच्छे से समझ आया होगा। बाकी देखो कुछ करंट अफेयर्स वाले टॉपिक हैं जैसे ease of doing business, already हम इसको पिछले चैप्टर्स के अंदर डील करके आ चुके हैं, जो वर्ल्ड बैंक के द्वारा रिलीज किया जाता था, अभी इसको रोका गया है, कुछ स्टैटिस्टिकल एरर्स इसके अंदर आए हुए हैं, ठीक है। कुछ करंट अफेयर्स वाले मुद्दे हैं, मेक इन इंडिया हो गया, startup India, stand up India, काफ़ी सारे मुद्दे हम ऑलरेडी डिस्कस करके आए हुए हैं पिछले चैप्टर्स के अंदर। बाकी कुछ करंट अफेयर्स के अंदर तो चलते ही रहते हैं, ठीक है ना। तो उनका जो पीछे वाला टॉपिक्स है ना वो करंट अफेयर्स की वजह से रेलेवेंस है, तो मेक श्योर कि आप करंट अफेयर्स को फॉलो करते रहो। जो भी इस फील्ड के अंदर हो रहा है, सरकार नई नई पॉलिसीज लेकर आ रही है, आपको उनको गो थ्रू करते रहना चाहिए। कोई और कोई स्कीम आती है न्यूज़ के अंदर किसी भी कारण की वजह से कि मान लो कुछ पाँच साल कंप्लीट हुए हैं या फिर सरकार कुछ लेके आई है नई स्कीम, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा रेलिवेंट बन जाते हैं। तो इस चैप्टर को तो आपने देख लिया, बट मेक श्योर कि आप साथ में करंट अफेयर्स के साथ इंटीग्रेटेड रहें, उनको लिंक करते रहें, तभी I am sure कि आप economics के अंदर बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। एंड आप नोटिस कर पा रहे हो कि economics सिर्फ economics वाले जी एस थ्री में नहीं आती, इसका G S two, G S one के साथ भी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं लिंकेज बनता ही है। तो प्लीज़ इन लेक्चर्स को अच्छे से देखते रहिए, फॉलो करते रहिए हमारी ये पूरी सीरीज़ को, एंड करंट अफेयर्स साथ में अपडेट आप करते रहिए। हमारी टीम आपको पूरी हेल्प भी कर रही है, तो मेक श्योर कि आप ऐसा करें। एंड I am sure कि आपको जो economy है ना, जो टफ लगती थी वो टफ नहीं लगेगी। टेक्निकल चीज़ें हम समझ चुके हैं, बस आपको उसको अब इंप्लीमेंट करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था आज का लेक्चर। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। मैं मिलूंगा आपसे फिर next week. Thank you so much.